Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को Top-10 Stocks के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों ये स्टॉक्स 2024 में बहुत ज़्यादा कारगर साबित हो सकते हैं। अब Stock Market के अंदर कई हजारों शेयर हैं, कई हजारों स्टॉक्स हैं, लेकिन मैं उनमें से केवल यही 10 स्टॉक्स को भाई छाट कर एकदम ढूंढ ढूंढ कर निकाला हूं। और ये जो स्टॉक्स हैं ये कोई आम स्टॉक्स नहीं है, बल्कि जो इंडिया की टॉप कंपनियां हैं निफ्टी, निफ्टी के अंदर से कुछ मैंने सेलेक्ट किया हुआ है, कुछ मैंने बैंक निफ्टी के अंदर से सेलेक्ट किया हुआ है। तो अगर आप लोग भी इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं या फिर इन्वेस्टमेंट करते हैं और कुछ ऐसे स्टॉक्स के तलाश में हैं जो भाई आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा मुनाफा कमा कर दे, तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखना। और हाँ दोस्तों, वीडियो के स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को एक Disclaimer देना चाहूँगा कि ये जो मैं स्टॉक्स के बारे में वीडियो बना रहा हूँ ना भाई, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, कोई जोर जबरदस्ती नहीं है कि आप इन्हीं कंपनियों में इन्वेस्ट करें। ये मैं अपने एनालिसिस से बना रहा हूँ। मैंने इसको एनालिसिस किया था, ये 10 कंपनियां मुझे ऐसी लगी थी कि अगर अभी के टाइम पर इसमें मैं इन्वेस्ट करूंगा तो मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। इसलिए भाई वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ, पहली बार चैनल पे आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। चलिए अभी हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ स्क्रीन के ऊपर और यहाँ पर मैं हर एक स्टॉक्स के ऊपर उंगली रख रख कर बताऊंगा, सारी चीज़ें अच्छे से एनालिसिस करूंगा, जिससे आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में भी आ जाएंगी। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि पंकज भाई आप ये जो डीमेट अकाउंट यूज कर रहे हो कौन सा ऐप है, तो भाई ये Angel One ऐप है और मैं इसी में आप लोगों को समझाऊंगा, ठीक है। तो अगर आपको भी Angel One से इन्वेस्टमेंट करना है, ट्रेडिंग करना है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई, बिल्कुल फ्री में अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो चलिए अभी यहाँ पर जो सर्च बार है, हम सर्च बार के ऊपर क्लिक कर देते हैं। और दोस्तों जो पहली कंपनी है जो टॉप वन में आती है अभी ना, तो वो है यूपीएल, ठीक है, यूपीएल आती है। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने यूपीएल लिखा तो यहाँ पर आपके सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो एक तो यूपीएल एनएससी लिखा हुआ है और एक तो यूपीएल बीएसई लिखा हुआ है। तो एनएससी मतलब होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और बीएसई मतलब होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है। तो आप किसी एक को सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन मैं ऊपर वाले को सिलेक्ट करूंगा, एनएससी वाले को, ठीक है। तो ये है यूपीएल, ठीक है। तो यहाँ पर यूपीएल पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखोगे ना चार्ट का ऑप्शन आ रहा है, तो हम चार्ट के ऊपर क्लिक कर देते हैं।
अब दोस्तों चार्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम एक इंडिकेटर को लगाएंगे, ठीक है, एक इंडिकेटर को लगाएंगे। क्यों लगाएंगे वो चीज़ मैं आपको अभी बताऊंगा। तो यहाँ पर देखो इंडिकेटर का ऑप्शन है ना, ये जो एफ जैसा बना है, तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं। इसके बाद देखो यहाँ पर सर्च बार आ गया है, तो हम सर्च बार के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर सर्च करेंगे भाई आर एस आई, ठीक है। आर एस आई का फुल फॉर्म होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। तो यहाँ पर आर एस आई आ गया है, ठीक है। अब आर एस आई पर एक बार हम क्लिक कर दिए हैं तो समझ लीजिए कि हमारा आर एस आई यहाँ पर लग गया है। और यहाँ से एक बार हम इसको अब रोटेट कर लेंगे, तब आपको अच्छे से समझा पाएंगे। तो यहाँ से रोटेट हम इसको कर लेते हैं। देखो भाई यहाँ पर हमारा आर एस आई जो इंडिकेटर है ये लग चुका है। अब एक चीज़ ध्यान से पहले समझते चलिए, उसके बाद आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। देखो ये जो भाई है, ठीक है, यहाँ पर अभी यहाँ से मैं छोटा सा कर देता हूँ। ये जो चीज़ आपको दिखाई दे रही है ये है कैंडल स्टिक। तो कैंडल स्टिक देखकर बहुत सारे लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, लेकिन अगर आप बिगिनर हो, नहीं जानते हो, तो कैंडल स्टिक को देखकर मत कीजिएगा, केवल यहाँ पर आरएसआई को देखकर आप इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। तो ये कोई मेरा रिकमेंडेशन नहीं कि आप इन्हीं स्टॉक्स को बाई करो, ठीक है, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट आप एनालिसिस कीजिए पहले, ठीक है। तो यहाँ पर आरएसआई मैंने लगाया हुआ है। अब ये आरएसआई कैसे काम करता है ध्यान से समझिएगा। अगर ट्रेडिंग होता तो हम इसको वन डे पर देखते, फाइव डे पर भी देखते, वन मंथ पर भी देख सकते थे, थ्री मंथ पर भी देख सकते थे, लेकिन हमें तो इन्वेस्टमेंट करना है। स्टॉक्स जो होता है इसमें इन्वेस्टमेंट किया जाता है एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल, पंद्रह, बीस साल के लिए, ठीक है। तो हम इन्वेस्टमेंट करेंगे कम से कम एक साल के ऊपर को हम देखेंगे। तो यहाँ पर हम एक साल के ऊपर जैसे ही क्लिक करते हैं, वन ईयर के ऊपर क्लिक करते हैं, तो कुछ इस तरह का ऑप्शन आ गया है। अब ध्यान से समझिएगा, ये जो आरएसआई इंडिकेटर है ना, इसमें दो चीज़ है। यहाँ पर आप नीचे देखोगे, ये नीचे की पट्टी है, तो यहाँ पर जब मार्केट आती है, जो ये जैसे ऐसे सिग्नल बनी है ना भाई ऊपर नीचे, तो जब ये सिग्नल, ये जो देखो अभी लकीर नीचे से ऊपर की साइड में जा रही है, तो वही मैं समझाना चाह रहा हूँ। जब लकीर इस लाइन के पास में होती है तो यहाँ पर मार्केट में ओवर सोल्ड हो गया होता है, यानी कि जो लोग बाई पहले किए रहते हैं वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर सेल कर चुके रहते हैं। तो यहाँ पर अब मार्केट इससे ज़्यादा नीचे गिरने का चांस नहीं होता है। अब यहाँ से क्या होता है कि मार्केट यहाँ से जब रिकवर करता है तो यहाँ से ऊपर जाता है। तो इसलिए बाइंग करने का सबसे अच्छा समय इसी नीचे के लाइन पर जब आरएसआई पहुंचा रहे तब होता है।
और ये जो ऊपर का लाइन है यहाँ पर जब भी मार्केट पहुंचता है तो इससे थोड़ा सा ऊपर जाकर मार्केट नीचे गिर जाता है। और अगर यहाँ पर पहुंचा रहे तो कभी भी किसी भी स्टॉक्स को बाई नहीं करना चाहिए, नहीं तो वहां से जब नीचे गिरेगा तो आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस हो जाएगा। तो यही चीज़ मैं आपको समझाना चाह रहा था। अब ध्यान से समझिए, ये जो मैं स्टॉक्स के बारे में बताऊंगा, ये जो यूपीएल है ये चार सौ बयासी रुपये की अभी ये शेयर है, देख सकते हो चार सौ बयासी रुपये की है, ठीक है। तो इसमें बाइंग का पोजीशन क्यों है, ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर अभी मैं आपको बताता हूँ, एक बार समझ लीजिए, ठीक है। तो देखो मार्केट बार बार यहाँ से, जैसे एक बार देखो ध्यान से, यहाँ तक अभी था मार्केट, यहाँ से जब ऊपर जा रहा था तो कहाँ तक गया है, इसी ऊपर के लाइन तक, ठीक है। जब गिरा है तो कहाँ, नीचे की लाइन तक, यानी कि हम यहाँ पर बाई की होते तो यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लेते, प्रॉफिट बुक करने के बाद मार्केट फिर से नीचे गिर गया, और जब फिर से नीचे गिरा है तो यहाँ पर हम फिर से बाई करते, फिर से ऊपर जाता, फिर से यहाँ पर हम सेल कर देते और फिर से नीचे गिर जाता, फिर नीचे आया है फिर हम बाई करते, फिर ऊपर जाता, फिर ऊपर सेल करते, फिर से नीचे गिर जाता। देख सकते हो बार बार जब जब नीचे आया है तो बाइंग का अच्छा खासा सिग्नल होता है। यहाँ पर भी देख सकते हो बाइंग हम किए होते तो ऊपर जाता तो अच्छा खासा प्रॉफिट कमाते, ठीक है। तो अब ऊपर से नीचे गिर गया है मार्केट, गिरने के बाद में देखो यहां से रिकवर करके हल्का सा नीचे करके रिकवर करके फिर से ऊपर जा रहा है। तो ये यूपीएल में बाइंग का सबसे अच्छा खासा सिग्नल है इस समय पर। और अगर यहाँ पर हम बाई करेंगे ना तो ऊपर जाते जाते अच्छा खासा हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे, और जब ऊपर जाएगा प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे, फिर से मार्केट जब गिरेगा तो फिर से हम बाई करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा तो क्या होगा कि मार्केट का ऊपर जाने का काफ़ी ज़्यादा चांस रहेगा। अब एक बार फाइव ईयर पर हम सिलेक्ट करके देख लेते हैं। देखो फाइव ईयर में यहाँ से लगातार बार बार नीचे गिरा है और नीचे गिरते गिरते अपने इस निचले हिस्से पर, निचले पट्टी पर पहुंच गया है। तो अभी पाँच साल में भी ये बता रहे हैं कि यहाँ पर बाइंग का सबसे अच्छा खासा सिग्नल है, ठीक है। बाकी दोस्तों मैं बार बार बोलूँगा कि ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं आप लोग को नहीं बोल रहा हूँ कि इसको बाई कीजिए, ठीक है, क्योंकि दोस्तों देखो मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, मैं आपको रिकमेंडेशन नहीं दे सकता हूं। बाकी एनालिसिस तो हम लोग कर सकते हैं, ठीक है, तो इसलिए जस्ट मैं एनालिसिस कर रहा हूं। तो ये पहली हमारी शेयर थी, पहली स्टॉक्स थी यूपीएल, ठीक है, और चार सौ बयासी रुपये का एक अच्छा खासा बजट है इसका। अब दोस्तों यहाँ पर हम बैक आ जाते हैं और जो दूसरी शेयर है, ठीक है, उसके बारे में हम बताएंगे, लेकिन इसको देख सकते हो चार सौ बयासी रुपये का शेयर है और ये निफ्टी में भी शामिल है भाई। यूपीएल जो है ये भारत की जो पचास सबसे बड़ी कंपनी है ना, उसमें ये शामिल है, तो एक अच्छी खासी ये कंपनी है। अब दोस्तों यहाँ पर हम यूपीएल को हटा करना जो हमारी दूसरी दूसरी कंपनी है बजाज फाइनेंस, उसको सर्च करेंगे क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया शेयर है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं पहले बी ए जे, ठीक है। बी ए जे लिखने के बाद में यहाँ पर हम डैश देकर लिखेंगे फाइनेंस, ठीक है, एफ I N, तो बजाज फाइनेंस ऑटोमेटिक आ जाएगा। देखो यहाँ पर बजाज फाइनेंस आ गया है। मैंने बताया कि N S C B S C दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट कर सकते हो, तो हम एन एस सी वाले पर ही सिलेक्ट कर लेते हैं। ऊपर सेलेक्ट करने के बाद में फिर से चार्ट का ऑप्शन आएगा, तो चार्ट पर हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं हर एक स्टॉक्स के ऊपर क्यों क्लिक क्लिक कर करके दिखा रहा हूँ, ताकि आपको भाई विश्वास हो जाए कि हाँ भाई इसमें बाइंग का सबसे अच्छा खासा सिग्नल है, ठीक है। तो आरएसआई सिग्नल दे रहा है इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो सबसे पहले वन ईयर के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। वन ईयर पर जैसे मैंने क्लिक किया ना, तो बजाज फाइनेंस में भी देख सकते हो कि मैंने आपको अभी पहले ही बताया कि जब जब इस लाइन के नीचे पास में आता है तो यहाँ पर बाइंग का सिग्नल होता है और ऊपर जब पहुंच जाता है तो सेल कर देने का सिग्नल होता है। तो देख सकते हो कि मार्केट में यहाँ पर आया था, यहाँ पर अगर हम बाई किए होते तो ऊपर जाता, यहाँ पर सेल करके अच्छा खासा यहाँ से यहाँ तक का प्रॉफिट कमाते भैया, ठीक है। और सितंबर में अगर हम बाई किए होते तो नवंबर तक हम इसको, नवंबर क्या एक दो महीने में हम अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लेते हैं, ठीक है। ये तो वन ईयर पर है अभी, अभी और आपको दिखाऊंगा। और यहाँ पर देखो वन ईयर पर जब हम लोग देख रहे हैं ना तो एकदम नीचे है, यानी कि बाइंग का एकदम बेहतरीन सिग्नल यहाँ पर बता रहा है आरएसआई, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ से एक बार हम फाइव ईयर पर सेलेक्ट कर देते हैं और फाइव ईयर पर देखोगे ना, एक ऊपर से एकदम नीचे आया और निचली पट्टी के पास में पहुंच गया है, तो यहाँ पर बाइंग का सबसे अच्छा खासा सिग्नल है। बाकी दोस्तों आप लोग खुद से एनालिसिस कर सकते हो, ये कंपनी क्या करती है बजाज फाइनेंस आपको खुद पता होगा। तो ये भी इंडिया के टॉप कंपनी के अंदर शामिल है, ठीक है, टॉप कंपनी है। अब दोस्तों हम तीसरे कंपनी के शेयर की ओर बढ़ते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो इस कंपनी का बजाज फाइनेंस का शेयर है देख सकते हो छः हज़ार चार सौ इक्कीस रुपया है। अब दोस्तों बहुत सारे लोग होते हैं ना, सोचते हो कि उनको दस बीस रुपए के शेयर मिल जाए तो बढ़िया रहेगा। तो देखो पेनी स्टॉक होता है, वो पेनी स्टॉक के चक्कर में मत पड़िए भाई, नहीं तो बहुत ज़्यादा आपको लॉस हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो छः हज़ार चार सौ इक्कीस रुपये का शेयर है और ये काफ़ी बेस्ट कंपनी है। अब यहाँ पर हम तीसरे कंपनी की ओर बढ़ते हैं, तीसरे स्टॉक्स की ओर बढ़ते हैं। तो हमारा जो तीसरा स्टॉक्स है वो है भाई एशियन पेंट, ठीक है। एशियन पेंट का नाम आप लोगों ने सुना होगा, काफ़ी टॉप कंपनी है, ये भी निफ्टी में शामिल है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले लिखेंगे एशिया, ठीक है। एशिया लिखने के बाद हम लोग यहाँ पर देखो एशिया ही लिखा मैंने, यहाँ पर एशियन पेंट आ गया है क्योंकि टॉप कंपनी है तो इसलिए ऊपर ही आ जाती है। तो यहाँ पर हम सर्च बार पर टैप कर देते हैं और यहाँ पर देखोगे चार्ट लिखा हुआ है ना भैया, तो चार्ट के ऊपर हम जस्ट क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर हम इसको भाई फिर से ऐसे रोटेट मोड में कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो वन ईयर पर जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पर एशियन पेंट में, तो ये भी ऊपर से नीचे आ गई है और यहाँ से देख सकते हो ये भी एकदम बढ़िया जगह से नीचे से ऊपर की ओर जा रही है। तो अगर यहाँ पर हम बाई करेंगे ना, ऊपर जाते जाते भैया हम अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। और यहाँ पर जब पहुंचेगी तो यहाँ पर चल करके प्रॉफिट कमा कर निकल जाएंगे और फिर बाद में वेट करेंगे कि जब ये गिरेगी तब फिर से हम बाई करेंगे, ठीक है। स्टॉक्स बाई करने का सबसे अच्छा खासा फायदा तभी होता है जब कोई शेयर का प्राइस बहुत ज़्यादा नीचे गिर जाता है, तब बाई करने में अच्छा खासा प्रॉफिट होता है, ठीक है। बाकी आप देख सकते हो एशियन पेंट का शेयर की प्राइस कितना है, तो यहाँ पर अट्ठाईस सौ सत्तर रुपया है, यानी कि दो हज़ार आठ सौ सत्तर रुपया है, ठीक है। और बाकी एशियन पेंट क्या करती है आप इसके बारे में खुद जानते होंगे। बाकी ज़्यादा कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये हमारे इंडिया की टॉप कंपनी है जो कि निफ्टी में शामिल है। देख सकते हो दो हज़ार आठ सौ सत्तर रुपये का इसके शेयर का प्राइस है। अब दोस्तों यहाँ पर जो हमारी तीसरी कंपनी है उसका क्या नाम है, इसको ध्यान से समझिए। सर्च बार में हम टाइप करेंगे, ठीक है। यहाँ पर हम थोड़ा सा मोबाइल को नीचे कर देते हैं और यहाँ पर उंगली से टाइप कर करके बता रहे हैं ताकि आपको और भी अच्छे से समझ में आए, ठीक है। जो चौथी कंपनी है हमारी भाई उसका नाम है आईटीसी, ठीक है। यहाँ पर सर्च बार में हम टाइप करेंगे आईटीसी, ठीक है। यहाँ पर हम आईटीसी लिख देंगे जैसे ही, ठीक है। तो ये हमारी कंपनी आ गई है आईटीसी, ठीक है। यहाँ पर तो यहाँ पर हम टाइप कर दे रहे हैं और आईटीसी जो कंपनी है इसके शेयर का प्राइस देख सकते हो चार सौ तेरह रुपया है, ठीक है, चार सौ तेरह रुपया है। तो अब हम चार्ट पर एक बार क्लिक करके देखते हैं क्या आईटीसी में भी बाइंग का सिग्नल बन रहा है या फिर नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर रोटेट कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर वन ईयर पर हम पहले कर लेते हैं। तो आईटीसी में देखोगे मार्केट भाई बार बार वही बताया ना कि यहाँ पर जब होता है तो बाइंग का सिग्नल होता है और ऊपर में रहता है तो सेल का सिग्नल होता है। तो आईटीसी में मार्केट तो काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर गया था और गिरने के बाद में यहाँ से ऊपर जा रहा है। तो अगर हम यहाँ पर अभी बाई करेंगे तो यहाँ ऊपर जाते जाते हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। और आप लोगों ने देखा कि आईटीसी का प्राइस कितना है, ठीक है। अब हम फिर से भाई चलते हैं एक दूसरे कंपनी के ऊपर और यहाँ से उसको बताते हैं। तो आईटीसी को अब यहाँ से जो आईटीसी है इसको हम हटाएंगे एच डी एफ सी, ठीक है। यहाँ पर तभी मैंने सोचा कि यार टॉप की कंपनी ऊपर क्यों नहीं दिखाई दे रही है। तो H D F C bank आ गया है, तो इसके ऊपर हम जस्ट क्लिक कर देते हैं और यहाँ पर जो चार्ट का ऑप्शन है चार्ट पर भी क्लिक कर देते हैं भैया। और यहाँ पर देख सकते हो हम थोड़ा सा इसको रोटेट कर देते हैं ऐसे, ठीक है, रोटेट कर दिए हैं।
अब यहाँ से छोटा कर लेते हैं और वन ईयर पर कर देते हैं। वन ईयर पर देखोगे ये कंपनी अभी काफ़ी ज़्यादा गिर गई थी और गिरने के बाद में नीचे से, कहाँ से भैया, नीचे से ऊपर की ओर जा रही, देखो नीचे से ऊपर की ओर जा रही है ना, लेकिन ये बीच में पहुंच चुकी है, बीच में पहुंच चुकी है। अगर आप यहाँ पर बाइंग करते हैं तो थोड़ा बहुत यहाँ पर नीचे आ सकता है, लॉस दिखा सकता है एंड यहाँ से फिर से ऊपर जाएगा, तब जाकर प्रॉफिट होगा। तो इस कंपनी के अंदर अभी उतना बाइंग का पोजिशनल हमारे हिसाब से नहीं बन रहा है, ठीक है, इसलिए, लेकिन ये कंपनी है तो बहुत दमदार, क्योंकि नीचे से ही ऊपर की साइड में जा रही है। तो यहाँ से जस्ट बैक आ जाते हैं, क्योंकि ये उतना बढ़िया बाइंग का पोजीशन अभी नहीं है इसमें, लेकिन कंपनी है बहुत दमदार। तो इसके शेयर का प्राइस देख सकते हो चौदह सौ छियालीस रुपया था H D F C bank का। तो यहाँ से एक बार हम बैक आ जाते हैं और जो हमारा पाँच छठा स्टॉक्स है वो है भाई कोटक बैंक, ठीक है। तो यहाँ पर एच डी एफ सी को हटाकर अब हम यहाँ पर कोटक बैंक लिख देंगे, ठीक है, के ओ टी ए के, ठीक है, कोटक लिखेंगे, ऑटोमेटिक ये ऊपर ही आ जाएगा। तो कोटक बैंक आ गया, इसके ऊपर क्लिक किए और कोटक बैंक के शेयर का प्राइस कितना है देख सकते हो, सत्रह सौ अड़तालीस रुपया। तो बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत अच्छा खासा शेयर है। और यहाँ पर चार्ट के ऊपर जस्ट हम क्लिक करेंगे भैया ना, तो यहाँ पर अभी देखो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा भले से होगा, आप लोग फास्ट फॉरवर्ड करके ना देखिएगा, नहीं तो फिर से वही है ना कि पैसा लगाते हो लेकिन आप लोग जल्दबाजी के चक्कर में लॉस कर बैठते हो। तो यहाँ पर देखो अभी यहाँ से ऊपर से बार बार नीचे ऊपर नीचे ऊपर कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ से नीचे से ऊपर गया था, फिर से नीचे ऊपर कर रहा है, तो बीच में ये, तो ये भी बाइंग का उतना अच्छा खासा पोजीशन नहीं है अभी, लेकिन नीचे से को ऊपर जा रहा है तो दो तीन महीने में प्रॉफिट दे सकता है ये हमें। लेकिन अगर हम पैसा लगा रहे हैं तो हम रिस्क ज़्यादा से ज़्यादा नहीं ले तभी बढ़िया रहेगा। तो इसमें अभी उतना खासा अच्छा खासा पोजिशनल नहीं बन रहा है भाई कि हम यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें, ठीक है। लेकिन है तो ये भी कंपनी काफ़ी दमदार, क्योंकि नीचे से ऊपर की साइड में जा रही है। अब दोस्तों यहाँ पर आप एक बार देख सकते हो सत्रह सौ अड़तालीस रुपया इस कंपनी की स्टॉक का प्राइस है। तो इससे बढ़िया जो है, ठीक है, अभी के टाइम पर इससे जो बढ़िया है अब मैं आपको उस, उसको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर कट करते हैं। कोटक बैंक हमारा छठा स्टॉक था, जो सातवां स्टॉक है एल टी I am है, ठीक है, L T I M, L T I M, ठीक है। तो एल टी I am जैसे हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पर देख सकते हो एल टी I am आ गया है और ये एन एस सी है, तो यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। और एल टी I am थोड़ा सा महंगा जरूर है, यहाँ पर देख सकते हो पाँच हज़ार एक सौ बाईस रुपये का शेयर है, ये थोड़ा सा महंगा जरूर है लेकिन है भाई बहुत दमदार। तो चार्ट के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं यहाँ से, ठीक है।
और यहाँ से हम इसको कर लेते हैं भैया रोटेट, ठीक है, यहाँ से रोटेट कर लिए हैं। और एक चीज़ देखिए, यहाँ पर पहले हम वन ईयर पर क्लिक करते हैं, तो वन ईयर पर क्लिक करने के भैया बाद में देख सकते हो जादू हो गया है, जैसे यहाँ से ऊपर से नीचे गिरा है और एकदम नीचे आ गया है, कहाँ पर, अपने इस नीचे के लाइन पर आ गया है, ठीक है। और बार बार मैंने आपको अभी बताया ना कि जब ये नीचे की लाइन पर आता है तो यहाँ पर क्या हो गया रहता है, ओवर सोल्ड हो गया रहता है, यानी कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग सेल कर चुके रहते हैं। अब यहाँ पर उनको प्रॉफिट बुक कर चुके रहते हैं। यहाँ पर अब क्या करेंगे, फिर से बाइंग करेंगे तभी तो ऊपर जाएगा, प्रॉफिट कमाएंगे। तो देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा नीचे यहाँ पर बाइंग का बहुत अच्छा खासा सिग्नल है, ठीक है। और मैंने आपको बताया ना कि ये कौन सा शेयर है, तो ये है भाई एल टी आई एम. एक बार यहाँ पर देख सकते हो एल टी आई एम. आप इन सभी स्टॉक्स को लिख लीजिए। और एल टी आई एम का प्राइस कितना है देख सकते हो, पाँच हज़ार एक सौ बाईस रुपया। लेकिन भाई मैं आपको बार बार बोलूँगा कि ये मेरी तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि आप इन कंपनियों को बाई करो, लेकिन आप इन वीडियो को देखकर सीख सकते हो कि कहाँ पर पहुंचा रहता है मार्केट, तो बाइंग करने का अच्छा खासा पोजिशनल रहता है। मैं आपको ऐसे 10 कंपनी का एग्जाम्पल देकर समझाऊंगा, ठीक है। तो ये हमारी सातवीं कंपनी हो गई। अब जो हमारी आठवीं स्टॉक्स है वो कौन है, तो यहाँ पर देख सकते हो ए यू बैंक है, ठीक है, ए यू बी ए एन के, ठीक है। ए यू बैंक हमने जैसे लिखा एकदम ऊपर में आ गया है ए यू, ए यू बैंक. तो यहाँ पर हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है। अब ए यू बैंक का जो प्राइस है देख सकते हो पाँच, पाँच सौ इकहत्तर रुपया, यानी कि काफ़ी कम बजट है इसका भाई, और ये बहुत बढ़िया स्टॉक्स है अभी के टाइम पर, ठीक है। बाइंग का अच्छा खासा यहाँ पर सिग्नल मिल रहा है। तो यहाँ पर सबसे पहले चार्ट के ऊपर क्लिक कर देते हैं हम और यहाँ से हम इसको जस्ट रोटेट कर लेते हैं, ठीक है। रोटेट कर लिए हैं, वन ईयर के ऊपर हम क्लिक कर दिए हैं। अभी देख सकते हो यहाँ से ऊपर से नीचे गिरा है और नीचे गिरने के बाद भैया रे भैया यहाँ पर देख सकते हो एकदम नीचे आ गया है यहाँ पर, ठीक है। और नीचे से आपको पता है कहाँ पर जाता है, तो ऊपर जाता है। अगर यहाँ पर हम बाई करेंगे तो यहाँ से कहाँ पर जाएगा, ऊपर जाएगा, तो एक अच्छा खासा हम यहाँ पर प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं। और इस शेयर का प्राइस कितना है मैंने पहले ही दिखाया, पाँच सौ इकहत्तर रुपया आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आठवां स्टॉक्स। अब हम नौवें स्टॉक्स की ओर बढ़ते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आ रहा है, मज़ा आ रहा है, आपको अच्छी नॉलेज मिल रही है, तो भाई लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो जो हमारी नौवां कंपनी है वो है भाई बंधन बैंक, ठीक है। कौन सा बंधन, तो प्यार का बंधन है। सॉरी यार भाई, थोड़ा मजाक कर लेना जरूरी रहता है, ठीक है।
तो यहाँ पर डी एच ए एन, ठीक है, बंधन जैसे हम लिखते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा बंधन बैंक। तो गाना वाना गाना चाहिए वरना मूड डिस्टर्ब हो जाता है कभी कभी। तो बंधन बैंक आ गया और बंधन बैंक के शेयर का प्राइस देख सकते हो मात्र एक सौ पंचानवे रुपया अभी के टाइम पर है, ठीक है। और यहाँ से हम इसका चार्ट ओपन कर लेते हैं कि इसमें बाइंग का पोजीशन बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है, आप खुद देख सकते हो। मैं चाहता तो आपको एक एक स्टॉक का नाम बता देता, एक एक शेयर का नाम बता देता, आप लोग खुद देख लेते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे बिगिनर भाई लोग होते हैं ना जो नहीं जानते कि कैसे चेक करना रहता है, इसलिए मैं सारी चीज़ को उंगली रख रख कर बता रहा हूँ। अब बंधन बैंक में हम एक साल पर क्लिक करते हैं और देख सकते हो बंधन बैंक भी ऊपर से नीचे की साइड में गिरा है, ठीक है। गिरने के बाद में यहाँ से ऊपर जा रहा है। तो अगर यहाँ पर हम बाइंग करेंगे अभी, ठीक है, बाइंग यहाँ पर करेंगे तो ऊपर जाते जाते काफ़ी अच्छा खासा हमें प्रॉफिट हो जाएगा। और प्रॉफिट होने के बाद में यहाँ पर प्रॉफिट को बुक करेंगे तो फिर हमारा भैया एकदम फायदा हो जाएगा। और फिर हम अपना जो पैसा में प्रॉफिट हुआ रहेगा हम किसी अन्य कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर देंगे जो इस नीचे की लाइन पर होगा, ठीक है। तो ऐसे ही स्टॉक्स को लिया जाता है और ऐसे ही भाई आ, हम प्रॉफिट कमाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज और आप देखिए, ये तो भाई थी नौवां कंपनी, ठीक है। लास्ट में जो दसवां कंपनी है वो कौन सा है, इसको ध्यान से समझिएगा। तो ये कोई और कंपनी नहीं बल्कि हम जिसमें ट्रेड कर रहे हैं वो खुद कंपनी है Angel One, ठीक है। तो Angel One हमारी दसवीं स्टॉक है। यहाँ पर हम सर्च करके दिखाते हैं ए एन जी, ठीक है। यहाँ पर ए एन जी लिखा भाई, तब से यहाँ पर देखो आ गया Angel One लिमिटेड, ठीक है। तो Angel One का जो शेयर है सत्ताईस सौ छत्तीस रुपया है। ये थोड़ा कॉस्टली जरूर है लेकिन बढ़िया शेयर है, क्योंकि भाई ये भी अच्छा खासा बाइंग के सिग्नल पर पहुंचा है। मैंने पहले ही इन सभी कंपनियों को एनालिसिस किया, उसके बाद आप लोग को बता रहा हूँ, ठीक है। तो Angel One का देख सकते हो सत्ताईस सौ छत्तीस रुपया है और इसके चार्ट के ऊपर हम आ जाते हैं भैया, ठीक है। और हाँ, एक चीज़ आपको बता दूं कि ये वीडियो कोई पेड प्रमोशन नहीं है, ये वीडियो मैं आप लोग के डिमांड के ऊपर बनाया हूं। और देख सकते हो Angel One का ये जो प्राइस है, स्टॉक्स है, यहाँ से देख सकते हो कितना ज़्यादा नीचे आया है। और नीचे आने के बाद कहाँ पर पहुँचा है, अपने इस भाई एकदम नीचे के लेवल पर पहुँचा है। अगर यहाँ पर हम बाई करेंगे तो कहाँ पर ये जाएगा, ऊपर जाएगा ना, यहाँ पर जाएगा। अगर यहाँ पर हम बाई किए रहेंगे, यहाँ पर जाते जाते अच्छा खासा हमें प्रॉफिट हो जाएगा और हम बहुत बढ़िया पैसा कमा लेंगे।
तो I hope दोस्तों आप सभी लोगों को सारी चीजें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। बाकी दोस्तों अगर यार कोई चीज नहीं समझ में आ रही है, कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, तो यार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा।